सलमान खान की जान के पीछे पड़े ग्रुप ने ही पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी ले ली है। गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के साथी और कनाडा में बैठे गोल्डी बराड़ ने एक फेसबुक पोस्ट लिखकर कहा है कि उसने ही सिद्धू मूसेवाला को मरवाया है और उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अपनी इस पोस्ट में उसने साफ-साफ लिखा है कि इस हत्या में उसका हाथ है। लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बराड़ और रोहित पंजाब के कुख्यात गैंगस्टर हैं। पंजाब में लॉरेंस बिश्नोई के साथ मिलकर बराड़ अपना ये गैंग चलाता है। बिश्नोई भारत में रहकर ही अपराध की दुनिया को चलाता है, जबकि बराड़ खुद कनाडा में रहता है। लॉरेंस बिश्नोई वही है जिसने जेल के अंदर रहते हुए ही सलमान की हत्या करवाने के लिए अपने बदमाशों को भेज दिया था। साल 2018 में लॉरेंस ने सलमान को जान से मारने की धमकी दी थी। इस गैंग से जुड़े कुछ शूटर को हरियाणा पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इसमें जानकारी सामने आई थी कि ये शूटर मुंबई में सलमान खान के घर की रेकी करने गए थे। इससे पहले वो कोई बड़ी घटना को अंजाम दे पाते, सभी पुलिस के हत्थे चढ़ गए। इस गैंग से जुड़े लोग सलमान को तो नहीं मार पाए, लेकिन उन्होंने सिद्धू को मौत के घाट उतार दिया। मूसेवाला की सुरक्षा एक दिन पहले ही पंजाब सरकार ने हटाई थी। पुलिस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मूसेवाला ने हत्या से कुछ देर पहले ही अपने निजी गार्ड्स को गाड़ी से उतार दिया था। उनकी सुरक्षा में उस वक्त चार गार्ड मौजूद थे। पुलिस को यह मामला इतना सीधा नहीं लग रहा। देखने से ऐसा लग रहा है कि बहुत सोची समझी साजिश के तहत ही सिद्धू की हत्या की गई है। फिलहाल तो इस मामले पर पूरे देश की निगाहें आकर टिक गई हैं। हर कोई यही चाहता है कि सिद्धू के हत्यारों को जल्द से जल्द पकड़ा जाए। फिलहाल इस पर आप क्या कहेंगे, अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए बॉलीवुड पे चर्चा को सब्सक्राइब कीजिए।